हरे क्रिश्ना हरे क्रिश्ना हरे क्रिश्ना सो विल्कम बैक टो आज ब्रिंदावन सिकुंज और करांगी आरे में बनने वाला मास्टर चेफ और जैसे कि होता है कि किसी आप चीज में बहुत परफेक्ट बनाने हो करें तो वोह मेरी दो चीज़ें एक है शिकश्कंची के लिल्हें लैमने ठीज्ट मुल्पाय तो आज मैं बनाऊँगा क्योंट कॉल्ड कॉफिए और मैं आपको बदाऊँगा कि मैं कैसे बनाता हूं कोज्ड Q v कोफी तो अभी बनाएंगे और दिखाता हूं मैं क्या-क्या यूज़ करता हूं कोफी मुनाने के लिए कोफी सो मेजर्मेंट के लिए हम यूज़ करेंगे यह वाला ग्लास कप तो यह राम मिल्क तो इसको इसमें टू कप्स करके बट हम लोग तो चार लोगा अभी मैं तो यह फिल हो चुका है ग्लास तो इसको डालेंगे और अगर एक पॉट लेकर उसको उसमें भी बना सकता है क्या होता है मतलब एक ब्लेंडर होता है उसमें बना रहा हूं तो इसमें डालेंगे टू ग्लास रिल अभर सब्सक्राइब ग्लास इसालिए रेयो फैर ईसमें डालेंगे नाकर भी तो इसमें डालें perfectly feel वोड़ा फ्यात्ति प्राइं तो फोड़ बात्तिन 6 स्वेड़ दालें लिए 1 फूल अभर आपको अंधा ज्यादा बितर और स्प्रॉण काफी पज़नदे तो आप अडाल। बाद नालें 1 पूल और स्वेश को साथ करिए and now we will set this blender on the mixi like this oh one more ingredient ice cream and ice so we are also adding ice cream in it it's American nuts you can add any ice cream you like I found only American nut so this is our ice cream finally open so this is our spoon and this is our ice cream oh we will add one full of one box if you can break out then you can add it we will blend it by the way American nuts ice cream data favorite ice cream we will add the ice cream we will add the ice cream and we will add the ice cream and add the ice cream और अगर आप अक्यले बना रहे हो तो आपको मतला साहदानी से करना है तुकि अगर आपने सुचान रखके करा तो पिर अचानक से अन भी हो सकता है तो इसलिए तो पिर इसलिए ओफ करके रखना जाए इसमें आई स्टाइब तो आप से चाफ करे देंगे और इसको प्लब देंगे तो मैंने बीट मज़ा आइस डाल लिया था और मैंने थोड़ा काम आइस डाले क्यूंकि बहुत अल्रेडी चल मेल था इसलिए तो अब हमारे कॉफी रेड़ी है तो अब इसे सर्फ करेंगे तो अब मैंने ग्लास ले लिया और दुस्तरा वाला ग्लास भी लेना है तो आज मैंने एक हैग भी ड्राइब हुआ हुआ जो मैं वारत पूला है नहीं है पर मुझे एक बार ट्राइब करने तो वह चौकलेट सिर्फ से ग्लास को डेकोरेट करते हैं तो मैं वह ट्राइब करूंगा पर ट्राइब कर्षा हुआ है ट्राइब करसे हैं तो अब आखाईब कर्षा है तो अब्धान हम लालेंगे पने चैर्ज कोफी इंटो देग्लास तो यह हमारे कोफिरा कॉंट्री ने थोड़ा बढ़ दाता है क्योंकि हम आइस डाल देते हैं इसलिए तो आइस मेल्ट होगे इसके दाद मिक्स हो जाती है तो अब हम डालेंगे मोर आइस्क्रीम प्रम दावा हो मेरे पास वह स्कूप नहीं है तो इसलिए इंस्टेड आफ दे स्कूप आइम यूजिंग देस नॉर्मल स्पून और यह अब हम इसको उपाजे भी डेकॉरेट करेंगे तो अब यह मरी बहुत युमी सी कॉल्ड कॉफी रेड़ी है चॉक्रेटी कॉल्ड कॉफी यह आप भी ड्राइब करो बहुत आपना सकते हैं इसे तेस्ट करने के लिए तो अब दैदा की आप आये और यसे टेस्ट करके आमें दिखाएए तो अभी टेस्ट प्सक्रतिक आप मास्टर शेफ कुझ्या बना कुझ्या यो अच्छा है यह तो ग्लास किसकी कॉफी है तो आज की रेसिपी यही थी तो और अब देखते हम अगली रेसिपी क्या बनाएंगे तो मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ बाई बाई हरी कृष्णा